टोमाटो केचप एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके डिमांड लगभग हर घर या होटेल्स में रहती है शहर और गाव दोनों ही जगा इसकी काफी डिमांड है जिसके कारण टोमाटो केचप की एक काफी अच्छी मार्केट है ऐसे में आप भी अपने प्रोडक्ट ही बहतर मार्केटिंग करके अपना ब्रांड क्रीट कर सकते हैं इंडिया में अगर हम यंग्स्टर्स की बात करें तो लोग रोट साइड धाबो, होटेल्स एवं घरों में भी चाइनीज या कॉंटिनेंटल खाना पसंद करते हैं जिसके कारण टोमाटो प्रोसेस बिजनस में लगभग 75 प्रतीशत की अपॉर्शिंटीज मौजूद हैं IID, Institute for Industrial Development आज आपके लिए लेकर आया है टोमाटो केचप मैनुफाक्ट्रिंग पर एक Exclusive Industrial Documentary जिसकी मदद से आप भी अपना खुद का बिजनस शुरू कर सकते हैं और इसमें काम्याब हो सकते हैं चलिए जानते हैं इसके मैनुफाक्ट्रिंग के पारे में Types of Products Manufacturing टोमाटो केचप, टोमाटो प्यूरी, टोमाटो पल्प इसके इलावा आप इन मशीन की मदद से पीजा सॉस, पास्ता सॉस, मस्टर्ट सॉस, इत्यादी भी मैनुफाक्ट्र कर सकते हैं इस बिजनस के लिए आपको जिन मशीन की आवशकता होगी वो है fruit washing machine, sorting machine, crushing machine, pulping machine, cooking machine, homogenizer, filling section which include bottle filler, bottle washing machine, bottle capper raw material tomato sauce, tomato puree, juice, इत्यादी बनाने के लिए आपको raw material के तौर पर fresh tomatoes या tomato paste की आवशकता होगी वही red या green chili sauce manufacturing के लिए आपको red chili या green chili की आवशकता होगी साथ ही आपको fruit color, sugar, salt, spices, water, इत्यादी की भी आवशकता होगी एरिया इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको लगभग 1000 से 5000 स्क्वेर फीट एरिया की आवशकता होगी electricity इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको लगभग 15 से 20 किलो वाट बिजली की आवशकता होगी investment इस बिजनस को एक छोटे स्थर पर शुरू करने के लिए आपको लगभग 5 लाग रुपे तक की मशीन रीगी आवशकता होगी जिसमें आप सेमी आटोमाटिक मशीन की मदद से टोमाटो कैचप तयार कर सकते हैं वहीं इस बिजनस को आटोमाटिक मशीन की मदद से शुरू करने के लिए आपको लगभग 20 से 25 लाग रुपे investment की आवशकता होगी प्रोसेस टोमाटो कैचप तयार करने के लिए सबसे पहले फ्रेश टोमाटो की वशिंग की जाती है जिसके बाद आप manually या sorting conveyor की मदद से sorting करते हैं जिसके बाद टोमाटो की crushing की जाती है व्रोसेस के बाद पलपर से pulping होती है पल्पिंग के बाद इसे कुकिंग सेक्शन में भेज दिया जाता है जहां आप केचप, प्यूरी, ग्रीन और रेट चिली सॉस तैयार कर सकते हैं कुकिंग प्रोसेस के बाद होमजनाइज करने के लिए कॉलाइडल मील या हाई प्रेशर होमजनाइजर का इस्तेमाल किया जाता है जिसके बाद आपके प्रोडक्ट को पाकेजिंग सेक्शन में भेज जाता है जहां फिलिंग मशीन की मदद से फिलिंग होती है और crowning cap machine की मदद से bottle में cap आड़ कर दिये जाते हैं जिसके बाद आप इसे market में sell करने के लिए भेज सकते हैं आप अपने products को wholesale में भी किसी भी grocery store, supermarkets, malls, इत्यादी में, bulk में supply कर सकते हैं आप चाहे तो अपने products को retail या online sell करके भी अच्छा profit earn कर सकते हैं Profitability Tomato ketchup बनानी के लिए जिन raw material की आवशकता होगी उसकी cost लगभग 30-32 रुपे पर kg तक होगी वही packaging और direct cost लगभग 30 रुपे पर kg तक होगी Conversion cost मिलाकर आप अपने product को लगभग 70-75 रुपे पर kg के हिसाब से तयार कर सकते हैं वही इस product को आप market में 85 रुपे पर kg के हिसाब से sell कर सकते हैं उस हिसाब से अगर आप 100 kg पर आर की capacity पर काम करते हैं तो आप एक दिन में लगभग 7-8,000 रुपे तक का profit earn कर सकते हैं License इस business को शुरू करने के लिए आपको जन license और government registrations की आवशक्ता होगी वो है FSS AI license, GST number, उधियोग अधार साथ ही आपको fire department से NOC लेने की आवशक्ता होगी Loan इस business के लिए आप PMEGP के अंतरगत loan प्राब कर सकते हैं अगर आपको इस business को शुरू करने और सफलता पूर्वक्त चलाने के लिए किसी भी expert advice या guidance की आवशक्ता है तो आप screen पर दिये हमारे contact number, email ID के थुरू हमसे समपर कर सकते हैं साथ है आप हमारी website www.iid.org.in पर भी visit कर सकते हैं